नवस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल सिक्षा अकेडमी में तो दोस्तो आज के इस वीडियो में डिसकस करने जा रहे हैं कोशी का वेक्जान से संबंदित अती महत्पून प्रश्ण जो कि आपको हर परिक्षा के लिए बहुत ही जादा महत् होंगी तो चलिए दोस्तो देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो इस वीडियो का पहला प्रश्ण है कोशी का सब्द का प्रयोग सर प्रतम किषने किया था कोशी का सब्द का प्रयोग सर प्रतम किषने किया था इसका सही आंसर है आप्शन ए यानि इसके बाद नैश्ट है कौन सी रचना जन्तु कोशिका को बनस्पति कोशिका से बिवेदित करती है या अलग करती है तो इसका आंसर है स्रेंटी ओल इसके बाद नैश्ट कोशिका में राइबो शौम की अनुख वपस्तिती में निम्र में से कौन सा कारेशम पादित नहीं हो कोशिका में यदि राइबो सौम नहीं होगा तो उसमें कौन सा कारे शंपन नहीं होगा दोस्तों भाए प्रोटीन का संसरेशन नहीं हो पाएगा यानि कि राइबो सौम का कारे है प्रोटीन संसरेशन करना इसलिए यदि कोशिका में राइबो सौम नहीं होगा तो कोशिका मे प्रोटीन का संद्रेशन नहीं होगा इसके बात नैश्ट है एदी माईटो कांडिया काम करना बंद कर दे तो कोशी का में कौन सा कार नहीं हो पाएगा कौन सा कार नहीं हो पाएगा तो कांसर है भोजन का आकसी करन नहीं हो पाएगा जो कोशिका में माईटो कांडिया है उसका कार है भोजन का आकसी करन करना इसकी बात नैश्ट है कोशिका का उर्जा ग्रह किसे कहा जाता है तो इसका आंसर है माईटो कांडिया को कहा जाता है उर्जा ग्रह किसकि बार निममफ लेक्ड मैंसे कौन सा सबसे बड़ा कोषी कांक है दूच तो प्लाश्टिड लाश्टिड सबसे बड़ा कोषी कांक है इसके बाद नैश्ट कोशी का में प्रोटीन संस्रेशन कहां पर होता है इसका अंसर है राइबोश्वम में होता है प्रोटीन का संस्रेशन कहां पर राइबोश्वम में होता है इसके बाद नैश्ट पादक कोशी काओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है या सबसे बाहरी हिस्सा होता है जो उसको क्या कहा जाता है तो दूस्तों उसको कोशी का भित्ती कहा जाता है इसकी बात नैश्टव कोशी का को एक निश्चित रूप प्रदान करती है कोशी का को एक निश्चित रूप प्रदान करती है इसका अंसर दुस्तो कोशी का भित्ती एक कोशी का को निश्टत रूपरदान करती है इसके बाद नैश्टा कोशी का अधरप में उपस्तित महीन साके जिलीदार और अनियत नलीकाओं का घना जाल क्या कहलाता है इसके बाद नैश्टा प्रोटीन निर्मान का सक्टे इस्थल है यानि प्रोटीन निर्मान कहां पर होता है तो इसका आंसर है दुस्तो यह राइबो शौम में होता है प्रोटीन निर्मान इसके बात नेश्डव कौन सा कोशी कांग केबल और केबल पातक कोशिका में पाय जाता है और जंतु कोशी कांगे नहीं पाय जाता है इसके बाद नैश्ट कोस की ये स्वासन का सक्री इस्थल कहां पार है या कोसी की स्वास का इस्थान कहां पार है जहां पर कोशी का स्वासन होता है तो इसका आंसर दोस्तो माईडो का इंडिया में कोस की ये स्वासन होता है आवबनी लवक मुकता पाय जाते हैं पूलों और वीजों को विवल्डून उतए परकार औकर्ण़ दया करता है यानि लाल कलर फी लेकर जितने भी कलर वार ये फूल है उसमें सब का कारण है क्रोमपलाश्ट यानि क्रोमपलाश्ट के कारण ही फूलों को और वीजों को रंग प्रदान होता है इसके बात नैश्ट है पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है कोशिका की आत्म हत्या की थेली किसको कहा जाता है दोस्ते इसका अंसर है यह राइसोस्वम को कहा जाता है कोशिका की आत्म हत्या की थेली इसकी बात नेश्ट है राइसोस्वम में पाये जाने बालब है एंजाइम जिसमें जीब दिरब को गुला देने या नश्ट कर देने की चमता होती है क्या कहलाता है दोस्ते उसे कहा जाता है हाइड्रोलाइट्रिक एंजाइम क्या कहा जाता है हाइड्रोलाइट्रिक एंजाइम कहा जाता है इसके बात नैश्ट है 80% से अधिक सेल कोशिका में पाया जाने वाला पधार्थ कौन सा आया आप यहां बूल सकते हैं कि कोशिका में 80% कौन सा पधार्थ पाया जाता है तो दुस्त उसका अंसर है जल्ब यानि कि जल्ब पधार्थ कोशिका में लगबग 80% पाया जाता है इसके बाद नैश्ट है किसकी उपस्तिती के कारण किसी पादक कोशी का और पसु कोशी का में अंतर पाया जाता है तो इसका अंसर है कोशी का भित्ती तो कोशी का भित्ती के कारण ही पादक कोशी का और पसु या जन्तु कोशी का में अंतर पाया जाता है दुस्तो इसके साथ ही यह वीडियो यहीं पर शमाप्त होता है यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें श्यर कर और दुस्तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें दोस्तों यदि कुछ में गलती भी हो तो प्लीस मुझे कमेंट करके आप जरूर बताएं चलिए दोस्तों मिलते हैं अंगले नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों बाई